आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मेरे नाम और सिधान तकी होतरी स्टेडी ग्लोस पर आपको बहुत दिस्वागत है भाई हम बात करेंगे रश्या और यूक्रेइन की रश्या यूक्रेइन कान्फिक्ट मुझे लगता है कि रश्या बहुत जल्द यूक्रेइन पर अटाग कर देगा मैं रश्या यूक्रेइन के बारे में अभी एक लेक्टर बनाये था तो रश्या के फॉरेन मिनिस्टर हैं, ठीक है, सर्गी लैवरोव उन्होंने चेतावनी दे दी है, कि भाई यूरोप में भीशड यूद्ध हो सकता है, नाइट मेयर ओफ मिलिटरी कॉन्फरेंट्रेशन तो तयार रहो, सीधा चेतावनी, यूरोपियन अरे यार बार बार ये पीछे ही चला जाता है आज मैं बहुत बड़ा एनॉस्मेंट करने वाला हूँ, बहुत बड़ा रात तक या फिर कल तक हो जाएगा पीपिटी सर इतनी घटिया बनाओगे कि अब डेटा भी नहीं रहेगा, हाँ, सही बचाना पीपिटी मैं बना दूँगा यार अभी थोड़ा सा बिजी हूँ, बहुत जाधा बिजी हूँ, मैं अपनी पीपिटी खोदी बनाता हूँ, तो इसलिए कुछ चीजों में बिजी हूँ, मैं आज अनॉस करूँगा, क्या है तो यूरोपियन सिक्यूरिटी कॉन्फरेंस और धीजो पीज़एं? šująही है, वेह वहां पर लेवरोव ने बोला की, भाई नया यूरोपियन सिक्यूरिटी पैक्ट करो ठीक है? एक ऐसा सिक्यूरिटी पैक्ट करो जिससे नेटो जो है वो इस्ट में ना एक्स्पाइंड कर पाए ये लेवरोग का सुझाओ था नेटो अमेरिका बैग्ड और्डिनाजेशन है आपको पते नौथ अट्लैंटिक ट्रिट्री और्डिनाजेशन तो अमेरिका के सेकरेटरी और्फ स्टेट ने क्या बोला एंटोनी ब्लिंकेन ने ये बोला है कि देखो अगर रश्या और यूक्रेइन आपस में भिड़ेंगे तो बेटा सीरियस कंसीक्वेंसेज के लिए तैयार रहना वार्निंग दिया है ये धमका दिया है अमेरिका ने रश्या को कि अगर तुमने यूक्रेइन पे हमला किया तो इसके सीरियस कंसीक्वेंसेज होंगे रश्या आपको पता ही है कि मिलिटरी जो यूक्रेइन का बॉर्डर उस पे तगड़ी मिलिटरी तैनात कर रहा है यूक्रेइन का ये कहना है वैसे रश्या ने यूक्रेइन से क्रीमिया तो 2014 में छीज नहीं लिया यूक्रेन का कहना है कि रश्या ने 90,000 से जादा लोगों को तैनात कर दिया है ट्रूप्स है ये कभी भी अटाक हो सकते हैं मॉस्को ने ये डिनाई किया है पागल लग क्या मैं थर थर इन अटाक अटाक करने वाले हैं नहीं यार उल्टा जो यूक्रेन है उसने मिलिटरी विल्ट अप करना चुरू किया है तो टेंशन बहुत जादा बढ़ती जा रही है और रश्या ने ये भी बोला है कि हमने तो तीन यूक्रेनिय सर्विस एजेंट्स को भी सेक्यूरिटी सर्विस एजेंट्स को कल गिरफतार किया या हमारे खिला प्लॉटिंग कर रहे है दोस्तों मुझे ये इसकी पॉसिबिलिटी बहुत जादा लग रही है कि आने वाले समय में एक तो आपको पता ही है पोलेन और इधर यूक्रेन और इधर नुद्यानिया में सब जगा क्राइसीज ये माइगरेन ट्राइसीज हो गई है उसमें भी रश्या जब्मेदार बूजी ऐसा लग रहा है परसनली फील हो रहा है कि अगले कुछी अफ्तों में रश्या अटाक कर देगा यूक्रेन पे और अगर ऐसा हुआ तो देश involved होंगे खतरनाक हो सकता है ये तो आप वही है कि ये बता रहे थे अब देखिए रश्या क्या करता है देखिए जब रश्या ने चचन्या पे अटाक किया था तो रश्या ने बोला था कि हमारे देश पे इन्होंने टेरिरिस अटाक किया इसल ठीक है अब जैसे मालेज ये पाकिस्तान नहीं अच्छा किसी देश का नाम नहीं देते हैं जैसे A और B देश है अब ये A और B देश की दुश्मनी है A बहुत ज़्यादा पाफुल देश है B इतना ज़्यादा पाफुल नहीं है not so पाफुल अच्छी राइटिंग में लिखूंगा मैं बहुत हो गया अब राइटिंग देखना तुम यह देखो यह A है यह B है It is powerful, it is not so powerful यह दो states है अब यह बोल रहा है रश्या करता है रश्या यह बहुत टाइम से करता आ रहा है चैशन्या का इन्वेजिन ऐसा बहुत लोग वोला है कि टर्रिरिस्ट अटाक यह रश्या ने खुदी करवाया था और उसके बाद इनिवेटि कर दिया तो अब यहां पर रश्या ने देखे फिर से यही बोला है कि यूक्रेन एक terrorist अटाक करने वाला है, हमने तीन आतंकियों को गिरफतार किया हुआ है, यूक्रेन की सिट्टी पिट्टी गुम हुई पड़ी है, आप समझे है, यूक्रेन की एकड़म हालत खराब है समय, चुकि वो इतना ताकत्वर थोड़ीन है न, रशिया एक हफ्ते में यूक्रेन को हरा देगा, ऐसा, अब लैब्रो व ब्लिंकेन जो है, वो दोनों कॉन्फरेंस में मिले, वही OSCE, Organization for Security and Cooperation in Europe, तो, American officials ने बोला है, कि देखिए, यूक्रेन पे हम और बातचीत करेंगे, हम और रशिया अच्छी कासी बातचीत करेंगे, साथी साथ, अमेरिका के President Joe Biden, और Vladimir Putin की मुलाकात हो सकती है, आगे आने वाले समय में, तो यह बहुत अच्छी बात है भाई, रशिया के Foreign Ministry ने यही कि पुतीन, Biden समिट, आने वाले समय, आने वाले कुछ दुनों में ही हो सकती, अभी डेट को fix नहीं किया गया है, रशिया का जो troops build up है, Ukraine border, तो वो खतरनाक होता जा रहा है, ओके, अभी इसी हफते, Vladimir Putin ने यह बोला, कि देखो, हम चाहते हैं, उन्होंने अमेरिका से बोला, क कि हम चाहते हैं कि अमेरिका कुछ भी ना करे, वो नेटो को stop कर दे, east में जाधे expand ना करे, that's it, Ukraine तो नेटो का member भी नहीं है, कहने का मतलब यह ही है, कि Ukraine और रशिया, यह जो है, यह हमारा आपसी मामला है, तो अमेरिका इसमें जाधा हस्तक्षेप ना करे, बिल्कुल दूर रहे, लेकिन नेटो नेसको refuse कर दिया, कैसे दूर रहेंगे, हम तो दूर नहीं रहेंगे, यह बिल्कुल सही बात है दोस्तों, रशिया का रशियान फोर्से सैटलाइट इमिजस ली गई है, तो रशियान फोर्सेस का बिल्ड़ अप, स्पॉट किया गया है, yes, Ukraine से 300 किलोमे दूर, रशिया का बिल्ड़ अप काफी जादा हो रहा है, और यह आगे बढ़ रहा है, अब देखिया, अमेरिका की जो मीडियम रेंज मिसाइल से, यह बाउट टो एपिर इन यूरोप, बस, खतम, यही लेवरोव ने बोला, अमेरिका की, भाई, अब रशिया अगर इदर आगे बढ़ेगा, तो अमेरिका अपनी मिसाइल से जो है, वो यूरोप में लगा देगा, और उसके बाद फिर वही है, मिलिटरी कॉन्फरेंटरेशन होगा ही होगा, नाइट मेर सिनारियो है यह, नेटो को इन्होंने वार्म किया है, ना बेटा, रशिया की तरफ आख भी किया जाए, बातचीज से हम दोनों बेटें, वड़ा पाव खाएं, समोसा खाएं, चाय पिएं और चीजों को सॉल्फ करें, अमेरिका बिल्कुल फेसिलिटेट करेगा, लेकिन अगर रशिया कॉन्फरेंटरेशन, अगर रशिया भिढ़ना चाहता है, तो फिर तयार रहना इतना बं मारेंगे कि पूरा इलाका धुआ धुआ हो जाएगा हजरात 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 हजरात, जब लिंकिन ने बोल दिया है, कि हम नहीं चाहते हैं करैसिस को, कोई दिक्कत नहीं है, रशिया अच्छे से रहे हैं हमारे साथ, लेकिन अगर तुमने कुछ भी गड़बड कि या, अगर तुमने युक्रेन पर अटाक किया और अगर तुम क्राइसिस, अगर तुम कॉन्फरेंटेशन करना चाहते हो, तो बेटा दवडा के मारेंगे तुमको हम, ऐसा, इन बिट्मीन दा लाइन्स बता रहा हूँ, जो डिप्लोमेसी की लाइंग्वेज होती हो, काफी डारेक्टे टॉक्स जो है रश्या से करना चाहते हैं, साथ साल के बाद ऐसा होगा, क्योंकि अभी तक रश्या और युक्रेन की डारेक्टे टॉक्स जबसे क्रीमिया पर कबजा किया रश्या ने, तबसे हुई नहीं है, और इन्हों ने ये भी बोला कि देखे हमारा गोल क्रीमिया को लिबरेट किया जाए, जो कि रश्या ने एनेक्स किया था, 2014 में, तो वही चीज है, देखते हैं फिला लागे क्या होता है, लेकिन सेनारियो बहुत खतरनाक होते जा रहे हैं, एक्च्ट्रा 25% आफे दोस्तों हमारे कोर्स पर, आप इनको ज़रूर अवेल Thank you so much.